आज का हमारा टॉपिक है ल ए टी जिसका मतलब लिखा है करने देना ऐसे सेंटेंस में सब्जेक्ट उस सेंटेंस का जो भी सब्जेक्ट हो वो किसी दूसरे व्यक्ति को किसी काम को करने देता है एक्जेंपल देखिए किस तरह के होते हैं मैं उसे जाने देता हूँ सब्जेक्ट हूँ मैं मैं न क्या काम करता हूँ मैं करने देने का काम करता हूँ यानि जाने देने का काम करता हूँ जाता मैं नहीं हूँ बलकि जाता तो वो है मैं उसे जाने देता हूँ, लेकिन मैं उसे जाने देता हूँ, करने देता हूँ उस काम को, मैं उसे permit करता हूँ या allow करता हूँ, ठीक है, वो मुझे खेलने नहीं देता, हमने राहूल को अंदर आने दिया, हम खुद अंदर नहीं आ है, बल्कि हमने राहूल को अंदर आने द रवी उसे मिलने नहीं दे रहा है, पापा आपको नहीं जाने देंगे, मैंने उसे जाने दिया, आपको उसे बोलने देना चाहिए, वो मुझे बर्गर कभी खाने नहीं देगी, आप मुझे सोचने तक नहीं देते, क्या आप किरपया मुझे दो मिनट चैन की सांस लेने दें ऐसे सभी sentences में जहां पर subject, subject हुम है, वो, हम, रवी, पाप, मैं, आप, वो, आप, आप, जो भी subject है, वो किसी काम को करने देता है, तो ऐसा sentence उसमें let का use किया जाता है, बहुत सारे students confused होते हैं, तो इन सभी sentences में, अगर मैं आपसे पुछूँ की sentence की main verb क्या है, मुख्य क्रिया क्या है, तो आपको confused नहीं होना है, यहाँ पर मुख्य क्रिया जाना नहीं है, खेलना नहीं है, आना नहीं है, मिलना नहीं है, जाना नहीं है, जाना नहीं है, बोलना नहीं है, खाना नहीं है, मुख्य क्रिया इन सब में लेट है तो सबसे पहले सब के आगे लेट लिख देता हूँ मैंने सब के आगे लेट लिख दिया क्यों लिख दिया अभी मैं आपको बताता हूँ अब बात करते हैं दूसरी मुख्य क्रिया कौन सी है यहाँ पर जाना, यहाँ पर खेलना तो इसे आप कहेंगे कि यह secondary verb है secondary जाना, जाने को कहते हैं go खेलना, खेलने को कहते हैं play आना, आने को कहते हैं come मिलना, मिलने को कहते हैं meet तो चलो सब लिख देते हैं जाना जाना बोलना खाना सोचना क्या आप किरपिया मुझे दो मिनट चैन की सास लेने देंगे लेना ठीक है तो ऐसे सभी सेंटेंसे में हमेशा में वर्ब होगी लेट और सेकेंडरी वर्ब जो है न उसकी हमेशा फर्स्ट फॉर्म आईगी यह आप ध्यान रखिएगा हमेशा सेंटेंस में फर्स्ट फॉर्म अभी जब हम बनाएंगे न तो मैं आपको बताऊंगा और एक बात ध्यान रखनी है मैंने कहा यहाँ पर सभी सेंटेंस में लेट आपकी में वर्ब होती है क्योंकि किसी न किसी काम को करने देता है सब्जेक्ट और लेट चुकि में वर्ब है इसकी तीन फॉर्म कौन से होती है फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म तीनों फॉर्म सेम होती है लेट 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 और अगर मैं बात करूं फॉर्थ फॉर्म जिसे आप प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहते हैं आई एंजी फॉर्म वो होती है लेट इंग simple अब हम बनाते हैं एक-एक करके sentences को अब जब एक-एक करके sentences को हमें बनाना है न तो सबसे पहला ध्यान हमें रखना है कि sentence किस tense का है पहला sentence मैं उसे जाने देता हूँ ता ते ती और उसके साथ है है हो हूँ यह sentence present indefinite tense का है और rule के इसाब से, सबसे पहले subject है मैं, यहाँ पर जो मुख्य क्रिया, यानि main verb है, वो है let, और secondary verb है, जाना यानि की go, इस sentence को मैं कैसे बनाता हूँ देखिए, I let him go, अब ज़रा सोचिए कि ऐसा यह sentence क्यों बना, subject है I, उसके बाद main verb, जो भी sentence की मुख्य क्रिया है, उसकी first form क use किया गया, यहाँ पर मैं as लगा देता, अगर मेरा subject होता third person singular, जैसे he, she, या किसी एक व्यक्ति का नाम, लेकिन यह है I, तो यहाँ पर मैंने as का use नहीं किया, दूसरी बात यह है कि subject उस काम को जिस किसी को भी करने देता है, उसे he, उसका हमेशा objective pronoun, he को जब आप object में use करत हैं तो him बना देते हैं, यह use करेंगे और अब बात आती है secondary verb की और secondary verb जाना, जाने को go, हमेशा धान रखें secondary verb की हमेशा first form का use होगा, I let him go, अब देखिए दूसरा sentence, वो मुझे खेलने नहीं देता, वो मुझे खेलने नहीं देता, ता ते ती, वो मुझे खेलने नहीं देत है, present in definite tense का negative sentence है यह, negative, वो मुझे खेलने नहीं देता है, he, he के साथ आप क्या use करेंगे, present in definite tense के negative में, आप use करते हैं, does not, he does not, उसके बाद verb की first form, let, किसे, मुझे, मुझे के लिए आप I का use करते हैं, अगर subject में आता, लेकिन यह objective पार्ट में आ रहा है तो आप लिखते है मी, और क्या नहीं करने देता, खेलने नहीं देता, तो जो secondary verb है, उसकी first form का आपने use किया, he doesn't, let me play, हमने रहुल को अंदर आने दिया, आया गया, उठा बैठा, रोया, सोया, हसा जागा, नाचा गया, खेला, कुदा, किस tense का है, past and definite tense का, affirmative sentence, rule क्या कहता है, सबसे पहले आप लिखते हैं subject, subject है, हम, we, उसके बाद work की second form, अब let की तो second form भी let होती है, तो we let, किसे? राहुल को, we let राहुल, आना, हमेशा first form, जैसा मैं आपको बताया, secondary verb की, अंदर के लिए in, we let राहुल come in, हमने राहुल को अंदर आने दिया, next sentence, रवी उसे मिलने नहीं दे रहा है, रहा है, रही है, रहे है, present का continuous tense, और negative sentence है, present continuous के negative को कैसे बनाते हैं, सबसे पहले subject लिखते हैं आप रवी, रवी एक third person singular subject है, तो रवी के साथ लिखेंगे आप is, रवी is, negative में not, उसके बाद verb की first form के सब ing, यानि कि fourth form बना लेते हैं और let की जो fourth form मैंने आपको बताई थी क्या है वो, letting, रवी is not letting, उसे, वो, कोई लड़का है न, अगर लड़का है तो he, लड़की है तो she, और उसका objective pronoun, मैं मान लेता हूँ लड़का है, तो मैंने का him, लड़की होती तो her, मिलने को हम कहते हैं, meet, simple, रवी is not letting meet, पापा आपको नहीं जाने देंगे, देंगे, गागेगी, जब भी किसी वर्ब के साथ गागेगी लगके आता तो future indefinite tense का sentence है, future indefinite, आप देखिए, पापा विल, पापा विल नॉट, negative sentence है न, पापा विल नॉट, और उसके बाद बब की first form, let, आपको, आपके लिए आप यूज़ करते हैं, you, चाहे subject में आए, चाहे object में आए, जाने को आप कहते हैं, go, simple, पापा विल नॉट लेती गो, अच्छा, अगर मैं कह दूँ कि प पापा आपको market नहीं जाने देंगे, पापा विल not let you go to market, बस वो add होता जाएगा, लेकिन basic structure यही है, मैंने उसे जाने दिया, आया गया, उठा बैटा, रोया, सोया, past and definite tense का affirmative sentence, मैंने उसे जाने दिया, I, और इसके बाद verb की second form, main verb है let, let की second form let होती है, उसे जाने दिया, अ इन दोनों में से किसी एका यूज़ करेंगे, accordingly, मैंने उसे जाने दिया, I let him go, या I let her go, आपको उसे बोलने देना चाहिए, चाहिए किले हम क्या यूज़ करते है, should, आपको उसे बोलने देना चाहिए, subject है आप, you should, should के बाद sentence की जो main verb है, उसकी first form, first form let, उसे बोलने देन चाहिए, him, secondary verb है, speak, और उसकी first form का use आप करते है, you should let him speak, वो मुझे बर्गर कभी खाने नहीं देगी, future indefinite tense का negative sentence, not का use करेंगे, लेकिन, कभी नहीं, जब कहा, तो never का use कर लेंगे, वो, किसी लड़की की बात हो रही है, she will, not की जगा, अब हम क्या कर लेते है, never, she will never, और उसके बाद verb की कौन सी form, first form, she will never let me eat, क्या, burger, sentences बहुत ही simple है, formation बिल्को clear है, आप मुझे सोचने तक नहीं देते, ता तेती, present indefinite tense का negative sentence, subject हैं आप, you, you के साथ आप क्या negative में use करते हैं, do not या does not, आप use करते हैं, do not, आप मुझे सोचने तक नहीं देते, और तक के लिए आप कौन सा conjunction यूज़ करते हैं, even, you do not even, verb की first form, let me think, अच्छा इस sentence में अगर मैं तक का use नहीं करता, तक का use नहीं करता मैं कहता, आप मुझे सोचने नहीं देते, you do not let me think, लेकिन even का use किया क्यों, क्योंकि यहाँ पर जो sense आ रहा है न, तक का, आप मुझे सोचने तक नहीं देते, next sentence, क्या आप किर्पिया मुझे दो मिनट चैन की सांस लेने देंगे, इस sentence को बनाने की कोशिश करिए, कैसे बनेगा, interrogative sentence है, और कैसा sentence है, क्या आप क्रपिया मिरसा डांस करेंगे, क्या आप क्रपिया वहाँ जाएंगे, क्या आप यह करेंगे, क्या आप वो करेंगे, ऐसमें आप would का use करते है, would के वीडियों बताया है न मैंन आपको, वुड़ी please, would you please, प्लीज अब क्या वर्ब की कौन से फॉर्स फॉर्म में वर्ब क्या है लेट वोड़ी प्लीज लेक में टेक क्या आप किर्पिया मुझे लेने देंगे चैन की सांस इसके लिए आप क्या यूज कर सकते हैं मैं आपको कई बार बताया भी है पहले वीडियो में और यहां पर आएगा question mark ठीक है तो क्या sentence बना और आपकी knowledge के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि यहां पर लेने में ऐसे case में टेक की जगह पे आप breathe या हीव दोनों में से किसी का भी उसकर सकते हैं breathe या फिर heave तो आप sentence कैसे बोलते हैं वोडी प्लीज लेट मी breathe a sigh of relief for two minutes या फिर फिर प्लीज लेट मी heave a sigh of relief for two minutes और take other use आप करी सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हमने let का use करना सीखा sentences में अगले वीडियो में हम इसकी practice करते हैं उसके अगले वीडियो में हम इसके passive voice के sentence उसको बनाना सीखेंगे और फिलाल मैं आपके सामने रखता हूँ कुछ sentences इन sentences को आपको translate करके इस वीडियो के comments में लिखना है और इनके answers यू तो मैं description में इस वीडियो के description में already लिख चुका हूँ लेकिन फिर भी पहले आप translate करिएगा उसके बाद चेक करिएगा कि आपने जो sentence बनाए वो सही है या गलत उमीद है आपको यह video lecture पसंद आया होगा पसंद आया हो तो like करिएगा और share जरूर करिएगा अपने सभी friends के साथ और comments में बताईएगा कि वीडियो कैसा लगा thank you so much for watching this video guys see you in the next video lecture take care and goodbye